नमस्ते दोस्तों इंडियन मेड फोम मशिन में आपका तरहे दिल स्वागत मैं आपका दोस्त मैश पाटिल पूना आज का वीडियो जो हमारा बन रहा है यह बन रहा है फोम बॉक्स के उपर ही लास्ट जो वीडियो हमारा था यूट्यूब पे अप्लोड हुआ उसमें बहु तो दोस्तों हम लोग लगबग एक दस साल से ओन एवरेज दस साल से हम लोग फोम टैंक बना रहे थे उना में पहले सबसे पहले MS जो लोखन का था जो MS 4 mm उसका थिकनेस था तो यह लिक्विड में जो अपना जो वाशिंग लिक्विड रहता है उसके अंदर कॉस्टिक सोड़ा यह एड रहता है और कॉस्टिक सोड़ा यह जो है मेटल को खा जाता है कोई भी मेटल तो उसके लिए फिर वह रश्टी हो रहा था तो 50 लिटल टैंक या 70 लिटल टैंक का जो भी फोम टैंक आता था हमारा क्यांकि अलगलग साइज के हमने बनाया थे हलाकि 24 लिटल का भी एक फोम टैंक आता है कंपनी का नाम है इद्रोबेस तो यह रश्टी होने के कारण वो लिक्विड थोड़ा सा खराब हो रहा था और टै लाइप हमें मिला है फोम टांक का फिर उसके उपर सुलूशन चाहिए इसलिए हमने स्टेनले स्टील फोम टांक जो 2.5 mm थिकनेस वाला शेल का साइज था 3 mm और प्लेट का साइज था 5 mm क्योंकि स्टेल थोड़ा सा हेवी रिजिड कॉलिटी का रहता है इसलिए उसका थिकनेस जो हो कम कर सकते हैं तो वह भी मार्केट में लाये थे लेकिन आज के जमाने में अभी स्टेनले स्टील का जो रेट है वह हाईयर जा रहा है 70 लिटर का फोम टैंग हम लोग 35,000 में बेचे हैं तो वाशिंग सेंटर में 35,000 का इन्वेस्मेंट फोम टैंग के उपर थोड़ा सा लोगों को यह हो रहाता है तो उसके बाद में हमने वापस चाइना फोम टैंग जो है वो मोडिफाइड करके देने की चालू किया इसमें हम लोग मैनुफेक्शिनिंग नहीं कर रहे थे और हर वीडियो में हमने वो चाइना फोम टैंग का जो भी वीडियो बना है हमारा उसमें हमने क्लेर बोला था सभी लोगों को एकदम ओपन ले कि फोम टैंग का कोई भी गैरंटी नहीं रहेगा उनली टाइंग का वारंटी गारंटी कोई नहीं रहेगा क्योंकि टाइंग हम लोग बना नहीं रहे और लोगों को सस्ता चाहिए था तो उसके लिए हमने ट्रिगर गन जो लगबग 20,000 में कोई बेचे हमने उनिस पांसो बीस अजार ये रेंज में गए है तो उसमें भी थोड़ा इसे खामिया आने लगी क्योंकि फोम टैंक जो है उसका ठीकनेश जो था वो कम था 1.5 ऐसा उसका ठीकनेश था तो फिर वो एक इशू होने लगा सर्विस की नाम से थोड़ा सा प्रॉब्लम आने लगा तो अभी इसके उपर कोई सोलूशन चाहिए तो ऐसे ही करते करते हमने इसके उपर पहला ट्रायल लिया एलेक्टर कल और नुवाटिक तो हमारा वो एलेक्टरीक ऑपरेटटर और नुवाटिक ऑपरेंटर फोम बॉक्स में कि जिसके लिए कोई टांकी जो है स्टेन अटांकी की जोरोत नहीं आप कोई भी प्लास्टिक बकेट या बैरल कोई भी आप इसमें लीकृड डाल के सब्द people कर सकते अभी यह इसका फाइदा क्या है फाइदा पहला है कि अगर आपका लिक्विड प्लास्टिक बकेट में या ड्रम में रहेगा तो खराब नहीं होगा रश्टी नहीं होगा उसके बाद में आपको जितना चाहिए कॉंटिटी आपको अगर 10 लिटर का बनाना है तो आप 10 लिटर का बैरल उसमें रख सकते हो इसमें कोई लिमिट नहीं है मिनिमम और मैक्जिमम ऐसा कोई लिमिट नहीं है कि आप 20 लिटर भी रख सकते पांच लिटर भी रख सकते आपके हिसाब से तो वह एक इसका फाइदा है एडवन्टेश कि आप लिक्विड की जो टांक कैपेसिटी है वह आप हमने हटा दिए मिनिमिम जो है और मैक्जिमम मैक्जिमम आप 500 लिटर या 1000 लिटर आपके हिसाब से आप बना के रख सकते हैं लिक्विड का जो डाइलोशन है वह डाल के आप पूरा महिने का एक बार भी बना सकते हो या फिर एक गाड़ी के लिए आपको बनाना है तो आप एक गाड़ी का नहीं है इसका यह प्लस पॉइंट जो है यह सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है उसके बाद में यह आप दिवार पर कहीं पर भी लगा सकते हो और वह आप यह कनेक्शन देखे आपका फोमिंग चालू कर सकते हो इसका ट्रॉली माउंटेड जो वर्जन है वो भी आएगा सिप अगर करने जा रहे हैं हम लोग तो उसका कॉस्ट बढ़ रहा है तो यही एक यह फोम बॉक्स लाने की अमारी जो कोशिश थी रिजन था कि फोम बॉक्स क्यो पुलाना है तो यही इसका सोल्सन है कि अगर टैंक आपका रष्टी हो रहा है तांक आपके लिकेज हो रहे क्यूंकि वशंग सेंथर में टैंक जो मूविंग रहता है तो उसमें डेमेगेस के चांसिस बहुत सारे होते हैं कि और वाशंग वर्फ कर यह कोई सकील वर्कर थोगाड़ी दोना उसमें भी थोड़ा सा स्कील है सानी मैं बोल रहा हू पुछी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हमने बहुत सारे वाशिंग सेंटर पर ऐसा देखा है कि वाशिंग किया तो गन ऐसा पटक देते तो उससे भी डामेज होता है यह एक रिजन था हमारा कि टाइंग डामेज जो हो रहे थे उसके बाद में stainless steel foam tank का जो cost है वो higher जा रहा था लोगों को थोड़ा सा ये भी हो रहा था कि चाइना foam tank हमको 10,000 में market में मिल रहा है तो आपका इतना महिंगा क्यों जा रहा है लेकिन लोग quality नहीं देखते हैं क्योंकि मैं बहुत सारे इसमें मेरा वीडियो में एक ही है बहुत प्रस्ता रोए बार-बार महेंगा रोए एक बार तो इसके बावत में लोगों ने comment भी है बहुत बुरे-बुरे किया थे है तो ये तो एक general channel है अपना तो उसमें लोग commitment तो करेंगे अच्छे करेंगे या बुरे करेंगे हमारा काम है हम लोग आपको service देने की कोशिश करे और अच्छा product देने की कोशिश करें इसमें हम लोग ऐसा नहीं बोल रहे है कि हम लोग 100% perfect है नहीं इसमें थोड़ा पार हमारा भी work जो रहता है हर जगह पे हम लोग नहीं post पास सकते क्योंकि man man जो रहता है skill work उसका ये आता है limitation आता है और एक service area रहता है अब city से 200 km गूम सकते हो दिन बर में आप चार या पांच काम कर सकते हो इसके आगे नहीं कर सकते हो बीच में हुए कोई issue की service नहीं मिला है उसके लिए बे sorry हम लोग कोशिश कर रहे हैं सभी को service दे हाँ एकात दिन इधर इधर हो जाता है आदमी हूँ मशिन नहीं हूँ हाँ मशिन बनाया हुआ है तो वह इसाब से है आप यही यह वीडियो में आपको हमारे कोशिश थी कि फूम बॉक्स क्या चीज है और क्यों यूज करना है इसके बवद में guidance करना हमारा यह था मकसता आई होप यह वीडियो में आपको सब queries मिल गए रहेंगे मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई